Good evening everyone, welcome back to our channel. मेरा नाम अंशुल है। चले देख लेते हैं कल के लिए क्या price action हो सकता है और मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। आज दोनों इंडाइसेस में एक मेजर क्रैश देखने को मिला, जहां पे Bank Nifty में मोर देन वन परसेंट का फॉल और Nifty जो सबसे ज़्यादा गिरा अराउंड वन एंड हाफ परसेंट। अगर हम Nifty को ध्यान से देखते हैं तो आज के दिन एक गैप डाउन ओपनिंग आया था और इमीडिएटली एक गैप क्लोजिंग आया पहले कैंडल में। यहाँ पे ही एक गैप रेजिस्टेंस लेके पूरा दिन एक सेल ऑफ देखने को मिला, जहाँ पे जो ट्वेंटी टू थाउजेंड का जो राउंड लेवल है, जो हमने कल के दिन डिस्कस किया था कि यही रेंज ट्वेंटी टू थाउजेंड से लेके ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड तक, ये रेंज एक पूरा डिमांड जोन की तरह काम करेगा। पर आज इसी लेवल पे आके एक सपोर्ट लेके क्लोजिंग दिया है। अगर हम Nifty का OI देखते हैं तो आज का जो एक्सपायरी था ये ट्वेंटी वन नाइन फिफ्टी और ट्वेंटी टू थाउजेंड के बीच में क्लोज हुआ है। अगर हम डायरेक्टली नेक्स्ट वीक एक्सपायरी देखते हैं तो ट्वेंटी टू थाउजेंड पे पुट राइटिंग ज़्यादा है कंपेयर टू कॉल राइटिंग, तो ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर Nifty इस लेवल के ऊपर जाता है तो पुट राइटर्स का डोमिनेशन देखने को मिल सकता है। अगर हम अपसाइड देखते हैं तो ट्वेंटी टू टू हंड्रेड और ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड पे एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग देखने को मिल रहा है, जो कल के दिन में एक रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेंगे। अगर डाउन साइड देखते हैं तो हर हंड्रेड पॉइंट स्ट्राइक्स पे एक माइनर पुट राइटिंग देखने को मिल रहा है, एक मेजर पुट राइटिंग डायरेक्टली ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड का जो राउंड लेवल है ये लेवल पे देखने को मिल रहा है। अगर हम चार्ट पे वापस आते हैं तो आज का जो ट्वेंटी टू वन हंड्रेड के पास और ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड के पास का जो स्विंग है, ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा कल के trading सेशन के लिए। अगर Nifty इस रेंज में खुलता है तो वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकता है। अगर इस रेंज के ऊपर जाता है तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी टू टू हंड्रेड के पास एक रेजिस्टेंस लेवल है और ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड के पास एक अगला रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है, जो एक OI में भी हमने देखा। अगर डाउन साइड आता है तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी वन एट हंड्रेड के पास एक सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है, जहाँ से एक मेजर रैली आया था Nifty में, तो ये लेवल एक मेजर डिमांड जोन की तरह काम कर सकता है। अगर Nifty में एक गैप डाउन ओपनिंग भी आता है तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी वन एट हंड्रेड से लेके ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड का जो रेंज है, यही रेंज एक मेजर डिमांड जोन की तरह काम करेगा। अगर Nifty में एक गैप अप ओपनिंग आता है तो फिर से एक एसएल हंटिंग हो सकता है, जहाँ पे Nifty फिर से ऊपर भाग सकता है, जहाँ पे ऊपर के साइड जो रेजिस्टेंसेज है ये रेजिस्टेंसेस ब्रीच कर सकता है। अगर कहीं ना कहीं इस रेंज में खुलता है और फिर से थोड़ा डाउन साइड आता है तो ये रेंज में फिर से वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकता है। ये पूरा रेंज में एक वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकता है, जहाँ पे एक ट्रैपिंग सिनेरियो बन सकता है। अगर हम Bank Nifty की तरफ देखते हैं तो Bank Nifty में जो पहला कैंडल था, ये पहला कैंडल गैप क्लोज नहीं कर पाया और पहले हाफ trading सेशन में पूरा रेंज बाउंड था और गिरने से पहले एक स्पाइक देके ये जो गैप था ये गैप क्लोज करके फिर इमीडिएटली एक रिवर्सल देके नीचे के साइड क्रैश करके जो फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड का जो राउंड लेवल है इसी लेवल पे एक सपोर्ट लेता हुआ क्लोजिंग दिया है। अगर हम Bank Nifty का OI देखते हैं तो फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड पे एक माइनर पुट राइटिंग के साथ क्लोज हुआ है। अगर हम डाउन साइड भी देखते हैं तो हर राउंड लेवल पे एक माइनर पुट राइटिंग देखने को मिल रहा है, एक माइनर सपोर्ट की तरह दिख रहा है। अगर हम अपसाइड देखते हैं तो फोर्टी एट थाउजेंड पे एक मेजर कॉल राइटिंग के साथ एक मेजर रेजिस्टेंस जैसे दिख रहा है।
47,800 पे जो कल के दिन एक सपोर्ट लेवल था, ये अभी यहाँ पे भी एक कॉल राइटर्स का डोमिनेशन देखने को मिल रहा है, जो कल के दिन एक रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा। अगर हम चार्ट पे वापस आते हैं तो ये जो स्विंग है और आज का जो क्लोजिंग है, ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा Bank Nifty के लिए। अगर Bank Nifty इस रेंज के अंदर खुल के ऊपर की साइड जाता है तो कहीं ना कहीं 47,800 के पास एक माइनर रेजिस्टेंस फेस करके ऊपर की साइड जा सकता है, जहाँ पे 48,000 का जो लेवल है, ये लेवल एक मेजर रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा। अगर Bank Nifty में एक गैप अप ओपनिंग भी आता है तो कहीं ना कहीं ये रेंज एक वॉलेटाइल रेंज बन जाएगा, जहाँ पे 48,000 पे थोड़ा सा वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकता है। अगर इसके ऊपर निकलता है तो अपसाइड पे 48,300 का जो लेवल है, जो परसों का क्लोजिंग था, ये लेवल एक रेजिस्टेंस जैसे बिहेव करेगा और कहीं ना कहीं 48,500 का जो राउंड लेवल है, इस जोन में एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। अगर फ्लैट खुल के नीचे के साइड आता है या फिर गैप डाउन खुलता है तो कहीं ना कहीं 47,200 के पास एक सपोर्ट लेवल है और एक मेजर सपोर्ट लेवल 47,000 जो एक राउंड लेवल है, ये लेवल एक मेजर सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। अगर हम प्रीवियस trading सेशन भी देखते हैं तो कहीं ना कहीं इसी जोन से एक बाइंग मोमेंटम देखने को मिला था। एक मेजर डिमांड जोन 46,700, 46,600 के पास देखने को मिल रहा है। तो ये होगा मेरा एनालिसिस कल के लिए। Thank you.